प्यारे विद्यार्थियों, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल एग्जाम सर में। आज हम आपके लिए लेकर के आए हैं एक नया टॉपिक, सिंधु घाटी की सभ्यता। प्यारे व्यूअर्स, आप सभी ने हमारे पिछले वीडियो मुगल काल को बहुत अत्यधिक प्यार दिया, उसके लिए हम आपके तहे दिल से आभारी हैं। तकरीबन तीन लाख व्यूअर्स मुगल काल वीडियो के हमारे हो चुके हैं और जो कमेंट्स आपने दिए सभी कमेंट्स पॉजिटिव थे और हमें प्रेरित किया कि हम आपके लिए एक नया वीडियो लेकर के आए। शॉर्टकट ट्रिक्स के माध्यम से हम किस प्रकार सिंधु घाटी की सभ्यता को समझ सकते हैं। आपके असीम प्यार को देखते हुए मैं ये कहना चाहूँगा कि इबादतों की तरह मैं ये काम करता हूँ, इबादतों की तरह मैं ये काम करता हूँ, सबसे पहले मेरे श्रोताओं को मैं सलाम करता हूँ, सलाम करता हूँ। तो प्यारे विद्यार्थियों, अब हम शुरू करते हैं हमारा नया टॉपिक सिंधु घाटी की सभ्यता शॉर्टकट ट्रिक्स के साथ। तो लीजिए शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि सिंधु घाटी की सभ्यता कहाँ से कहाँ तक फैली हुई है। तो आपके लिए शॉर्टकट ट्रिक्स आपके दाईं तरफ देखिए, दाई माँ का सूत आलमगीर में, दाई माँ का सूत आलमगीर में, यानी कि महाराष्ट्र के दाइमाबाद, नीचे आप देखिए दक्षिण की तरफ, और माँ मीन्स मांदा, उत्तर की तरफ जे एंड की यानी जम्मू एंड कश्मीर में मांदा, और सूत, सूत कागेडोर ये अफगानिस्तान में है, और आलमगीर कहाँ पर है, यूपी में। तो क्या बन गया आपका शॉर्टकट ट्रिक्स, दाई माँ का सूत आलमगीर में, यानी कि महाराष्ट्र से लेकर के जम्मू एंड कश्मीर तक, ये उत्तर दक्षिण में, और पूर्व पश्चिम में देखा जाए तो आलमगीरपुर से सूत कागेडोर तक सिंधु घाटी की सभ्यता फैली हुई थी। तो आगे बढ़ते हैं, भारत में सिंधु घाटी की सभ्यता का विस्तार। तो इसके लिए शॉर्टकट ट्रिक्स हमारी है, पबजी में जरूरी है, पबजी में जरूरी है। पब यानी पंजाब, जी यानी गुजरात, में यानी महाराष्ट्र, ज मतलब जम्मू, र राजस्थान, उ उत्तर प्रदेश और है हरियाणा, यानी पबजी में जरूरी है। ये वो प्रमुख स्टेट्स थे, वो राज्य थे जहां पर सिंधु घाटी की सभ्यता फली थी, फूली थी और विस्तार उसका हुआ था। आगे बढ़ते हैं हम, सिंधु घाटी की सभ्यता के प्रमुख शहर। तो अगर पंजाब की बात करें, जैसे हमने अभी बताया था कि पबजी में जरूरी है, तो पब यानी पंजाब, पंजाब के दो प्रमुख शहर थे रोपड़ और संघोल। अगर आप उसको देश के नाम से याद रखना चाहें तो रूस, रूस से आपको याद रहेगा रोपड़ और संघोल। गुजरात के जो प्रमुख शहर थे सिंधु घाटी की सभ्यता के, वो थे सूत कोटड़ा।
रंगपुर, धोलावीरा और लोथल। आप इसको कैसे याद करेंगे? सूत्र धोलो, सूत्र जैसे मैथमेटिक्स के सूत्र होते हैं ना, तो सूत्र धोलो, सूत्र यानी सूत, र, रंगपुर, धो, धोलावीरा और लो, लोथल, सूत्र धोलो। उसके बाद हम बात करते हैं महाराष्ट्र की। महाराष्ट्र में अभी हमने आपको बताया था दाइमाबाद, तो महाराष्ट्र में एकमात्र शहर जो है वो है दाइमाबाद। और जम्मू कश्मीर में भी अभी हम आपको बता ही चुके हैं कि जम्मू कश्मीर में क्या था, मांदा, और महाराष्ट्र में दाइमाबाद। तो ये तो आपको वैसे ही शॉर्टकट ट्रिक से याद हो गया था, दाइमा का सूत आलमगीर में, दाइमा दाइमाबाद और मा मीन्स मांदा। तो इसमें ज़्यादा कुछ ट्रिक्स की जरूरत नहीं है। वैसे मैं आपको बता दूं कि मांदा जो है वो चेनाब नदी के किनारे स्थित है। उसके बाद राजस्थान, राजस्थान के दो शहर जो प्रमुख हैं वो थे बालाथल और कालीबंगा। इसको आप याद कर सकते हैं, हरियाणवी बहुत ही आ, फेमस जो सॉन्ग है आजकल बड़ा ट्रेंड में चला हुआ है, बहू काले की। तो बहू बालाथल और काला कालीबंगा, तो बहू काले की से आप इसको याद कर सकते हैं। कुछ जो सिक्स्थ है उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश के प्रमुख शहर हैं आलमगीरपुर, संगोली और बड़गांव। कैसे याद करेंगे इसको? आलू की सब्जी, आलमगीर आलू, सब्जी संघ से सब्जी, ब बड़गांव, स से संगोली, ब से बड़गांव, सब्जी संगोली और बड़गांव, तो आलू की सब्जी। नंबर सेवन हरियाणा। हरियाणा के जो प्रमुख शहर हैं वैसे काफी सारे हैं, लेकिन जो प्रमुख है राखीगढ़ी, बनावली, भगवानपुर, वैसे कुनाल भी है और, और भी कई शहर हैं, लेकिन जो ये तीन प्रमुख शहर हैं कैसे याद करोगे इनको? राखी बनी भगवान, राखी बनावली भगवानपुर, राखी बनी भगवान। तो इस प्रकार आपको प्रमुख शहर भी याद हो गए और उनके राज्य भी याद हो गए। अब हम बात करते हैं सिंधु घाटी का सबसे बड़ा नगर, तो आप याद कर लेना इसको, मोहनजोदड़ो सिंधु घाटी का सबसे बड़ा नगर था। अगर भारत की बात करें क्योंकि मोहनजोदड़ो भारत में नहीं है, तो भारत की बात करें तो भारत में सिंधु घाटी का सबसे बड़ा नगर वो है राखीगढ़ी। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब कई बार क्वेश्चन में आता क्या है, अगर हम कॉम्पिटिटिव एग्जाम की बात करें तो ज़्यादातर आता है कि कौन से अवशेष कहाँ पाए गए, तो उसको भी हम शॉर्टकट ट्रिक्स के माध्यम से याद करने की कोशिश करेंगे। तो राजस्थान का जो प्रमुख शहर जिनकी हम बात करें थे कालीबंगा की अगर हम बात करें तो उसके लिए शॉर्टकट ट्रिक्स आप कैसे याद करोगे? आग के कारण जुते हुए खेत और चूड़ियां काली हो गई। आग के कारण जुते हुए खेत और चूड़ियां काली हो गई। तो आपको बड़ी आसान ट्रिक्स से आपको याद हो जाएगा। आग यानी अग्निकुंड, जुते हुए खेत और काले रंग की चूड़ियां, यही तो अवशेष मिले थे हमें कालीबंगा में। आग के कारण जुते हुए खेत और चूड़ियां काली हो गई। इस प्रकार से आप याद करेंगे तो आपके दिमाग में स्थायी रूप से ये बातें समावेशित रहेंगी। अगली हम बात करते हैं गुजरात। गुजरात में चार शहर थे प्रमुख, तो चारों के बारे में हम बात करेंगे। पहले बात कर लेते हैं गुजरात में लोथल। तो अगर मैं आपको ये बताऊंगा कि इसमें ये ये अवशेष थे तो शायद आपको याद न रहे, तो इसलिए मैंने यहाँ पर एक चीज जोड़ दी कि गोलू बंदर अग्नि से चावल चुरा लाया। गोलू मैंने यहाँ पर क्यों जोड़ा? ग से गुजरात, लो से लोथल। तो गोलू मीन्स आपको याद रहेगा कि ये गुजरात के लोथल की बात है कि बंदर अग्नि से चावल कहाँ से चुरा के लाया? गुजरात के लोथल नामक शहर से। तो गोलू मीन्स गुजरात का लोथल, बंदर यानी बंदरगाह, अग्नि यानी अग्निकुंड यहां भी मिला है, और चावल के अवशेष। और अग्निकुंड अभी हमने जो पढ़ा था कालीबंगा, वहां से भी मिला है। तो ये आपने ये ध्यान रखना है, अगर दोनों आते हैं तो हम बोथ ऑफ देम भी कर सकते हैं। तो अग्निकुंड, बंदरगाह और चावल के अवशेष, गोलू बंदर अग्नि से चावल चुरा लाया। गुजरात में अगला शहर है रंगपुर। अगर चावल के अवशेष की बात करें तो प्रमुख जो शहर है वो रंगपुर से मिले हैं हमें। अगर दोनों दिए हैं तो हम रंगपुर पे टिक करेंगे, अगर रंगपुर नहीं दिया तो आप किस पर टिक करेंगे? लोथल पर। यह आपने थोड़ा ध्यान रखना है इसका। ए एंड बी दिए हैं नो प्रॉब्लम, तो आप ए एंड बी पे कीजिए। अदरवाइज अगर दोनों दिए हैं, लोथल है और एक तरफ रंगपुर है, थर्ड ऑप्शन में कोई और है और फोर्थ ऑप्शन में कोई और है, तो आप रंगपुर पे टिक करना प्लीज। अगली हम बात करते हैं गुजरात का तीसरा शहर सूत कोटड़ा। यहाँ से हमें क्या मिले हैं? यहाँ से हमें मिले हैं घोड़े के अवशेष। अगर ये क्वेश्चन आता है घोड़े के अवशेष कहाँ मिले हैं, तो ये भी गुजरात का शहर है सूत कोटड़ा। जैसे हमने बताया था ना सूत्र धोलो, तो सूत कोटड़ा, धो से धोलावीरा था, तो धोलावीरा से हमें क्या मिला है? सुव्यवस्थित नगर, यानी कि नगर बहुत ही बढ़िया तरीके से बसाया गया था, व्यवस्थित तरीके से बसाया गया था, जिस प्रकार से हम कहते हैं डिजाइन तैयार करके बसाया गया था, तो वो गुजरात का धोलावीरा था। अब हम बात करते हैं हरियाणा। हरियाणा में जो बनावली है, बनावली से मिट्टी का हल और बैलगाड़ी का खिलौना मिला है। बनावली से क्या मिला है? मिट्टी का हल और बैलगाड़ी का खिलौना। तो ये हमें अवशेष कहाँ से मिले हैं? बनावली से। ये हमारा था जो आज का सिंधु घाटी की सभ्यता का पार्ट वन था। पार्ट टू में हम आपको बताएंगे कि सिंधु घाटी की सभ्यता किस प्रकार बसी थी, कैसे लोग रहते थे, किसकी पूजा करते थे, क्या कुछ धातुएं वहां पर व्यापक रूप से प्रसारित थी, उन चीजों का जिक्र हम अगले वीडियो में करेंगे। क्योंकि ये वीडियो लंबी ना हो जाए और आप इससे बोर ना हो जाएं, इसके लिए आज हम इतना ही लेकर के आए हैं आपके लिए। आप जुड़े रहिए और मेरा आपसे अनुरोध है कि इसको शेयर करें जितना हो सके, ताकि हमें भी प्रोत्साहन मिले और, और बढ़िया वीडियो आपके लिए लेकर के आए। आज के लिए इतना ही। Thank you. जय हिंद।